हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 ऑफिशियल में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको सारी चीजें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपको काफी इंपॉर्टेंट खबरें बताने वाला हूं। जैसा कि आप जानते हैं, E W S, E W S का मतलब होता है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस। तो इसका मतलब होता है कि जो फाइनेंशियली गरीब होते हैं, मतलब आर्थिक रूप से जो कमजोर होते हैं, उनके लिए ये E V S, E W S होता है। तो साथियों, इसमें क्या होता है कि प्राइवेट स्कूलों में भी, जो प्राइवेट स्कूल होते हैं उनमें भी इनको फ्री शिक्षा दी जाती है। EWS में क्या होता है कि प्राइवेट स्कूलों में जो निजी स्कूल होते हैं वो भी फ्री शिक्षा देते हैं। और आपको बता देता हूं कि 8वीं कक्षा तक इनको फ्री शिक्षा दी जाती है। और आपको पता भी होगा कि हर प्राइवेट स्कूल जल्दी से देता भी नहीं है, क्योंकि एक गरीब इंसान को अपने हक के लिए लड़ना होता है। तो ऐसे ही कुछ मैं आपको अपडेट देना चाहता हूं। तो साथियों, आप अशोक अग्रवाल सर को अच्छे से जानते होंगे और मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा इंसान है जो शिक्षा से जुड़ा हुआ है वो उनको नहीं जानता हो। तो साथियों, अशोक अग्रवाल सर ने अभी क्या किया है कि 8वीं कक्षा के बाद सैकड़ों बच्चों को स्कूल से निकाल दिया जाता है। मतलब 8वीं क्लास के बाद उन बच्चों को स्कूल से निकाल दिया जाता है, उनसे फीस मांगी जाती है। जैसा कि एक रूल है कि 8वीं तक उनको फ्री शिक्षा दी जाएगी। लेकिन साथियों, अभी अशोक अग्रवाल सर ने, उन्होंने क्या किया है, उन्होंने याचिका दाखिल की है, जनहित याचिका दाखिल की है और उस पर कोर्ट ने फैसला दिया है। और एक अच्छा फैसला आप मान सकते हैं कि साथियों, इसमें अब प्राइवेट स्कूलों में भी 12वीं कक्षा तक फ्री शिक्षा मिलेगी। EWS जो कैंडिडेट्स हैं, जो बच्चे हैं, उनको 12वीं कक्षा तक फ्री शिक्षा दी जाएगी। कोई भी प्राइवेट स्कूल उनको नहीं निकाल सकता। आप ध्यान दीजिए, कोई भी प्राइवेट स्कूल अब बच्चों को, स्टूडेंट्स को, पहले क्या होता, 8वीं के बाद उनको भगा दिया जाता था। जैसा आप जानते हैं कि प्राइवेट स्कूलों में, हर प्राइवेट स्कूलों में नहीं, लेकिन बहुत ज्यादा प्राइवेट स्कूलों में दिल्ली के अंदर आप देखेंगे तो जो टीचर्स की सैलरी है वो भी एक्चुअल जो सैलरी होती है वो नहीं दी जाती। अराउंड 14,000 मिनिमम वेजेस है दिल्ली के अंदर, लेकिन कोई भी उसको फॉलो नहीं करता जल्दी से। 1% का उन्होंने बताया था अशोक अग्रवाल सर ने।
तो अभी क्या है कि आठवीं कक्षा के बाद उन बच्चों को भगा दिया जाता है और कुछ का एडमिशन ही नहीं लिया, लिया जाता। तो साथियों, अभी बहुत अच्छी खबर है ये उन गरीब बच्चों के लिए, और मैं दिल से अशोक अग्रवाल सर को धन्यवाद करता हूं और आप सभी को भी धन्यवाद करना चाहिए कि इतना अच्छा काम इन्होंने किया है। तो साथियों, अभी बहुत अच्छा फैसला दिया है कोर्ट ने भी। कोर्ट ने भी डायरेक्ट किया स्कूल्स को कि आप एडमिशन से मना नहीं कर सकते, आप नाइन्थ क्लास में भी एडमिशन उनको देंगे, 12th तक उनको एडमिशन देंगे, मतलब 12th तक आप उनकी पढ़ाई को रोक नहीं सकते, क्योंकि नाइन्थ में होते ही बच्चे को भगा दिया जाता था, क्योंकि आठवीं कक्षा तक फ्री एजुकेशन का रूल था Private Schools में भी। लेकिन अब ये रूल बढ़ाकर 12वीं कक्षा तक कर दिया गया है। तो साथियों, बहुत अच्छी बात है ये, और जो गैर मान्यता प्राप्त या मतलब निजी स्कूल्स हैं उनके लिए ये है, प्राइवेट स्कूल आप बोल सकते हैं इनको। तो साथियों, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अशोक अग्रवाल सर के पास ऐसे बहुत सारे केसेज आए थे। मैं आपको बता दूं, क्योंकि मैं अशोक अग्रवाल सर से व्हाट्सएप पे भी कनेक्ट हूं, तो काफ़ी बार उनके ऐसी वीडियोज आती हैं जिनमें वो बच्चों से क्वेश्चन करते हैं, बताते हैं बच्चे कि हम गरीब हैं और हमारी नाइन्थ में अब जैसे एट्थ क्लास हो चुकी है तो नाइन्थ में हमें भगा दिया गया, अब हम क्या करें। तो अशोक अग्रवाल सर ने उस पर बहुत अच्छा एक्शन लिया है और गरीब बच्चों के बारे में इतना सोचा उन्होंने। तो मैं रियल बोल रहा हूं कि बहुत अच्छे इंसान हैं। तो साथियों, ये अपडेट है अभी आपके लिए। अगर आपके बच्चे भी कहीं पर या आपके भाई बहन कोई भी आसपास पढ़ रहे हैं और आठवीं कक्षा तक वो प्राइवेट स्कूल में फ्री पढ़ रहे हैं, तो अब नाइन्थ में, टेंथ में, 12th में, इलेवेंथ, 12th में सभी में वो फ्री पढ़ेंगे। आप ध्यान दें, अगर कोई स्कूल मना करता है तो आप सीधे अशोक अग्रवाल सर के पास जाएं। जी हाँ साथियों, तो ये अपडेट थी आपके लिए। Good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।